दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा Facebook Reels Par Follow Ka Option kaise lagate hain, Facebook reels par follow का Button kaise lagate hain. अगर आप Facebook पर रील्स वीडियो अपलोड करते हैं और आपकी रील्स पर Follow का Button नहीं है तो दोस्तों आपको सिर्फ एक Setting करना है। इसके बाद आपकी Facebook Reels Par Follow का Button आ जाएगा। इससे दोस्तों ये होगा कि आपके फॉलोअर्स जल्दी जल्दी ज्यादा हो जाएंगे और जिसको भी आपकी रील्स पसंद आएगी वो Follow Button पर क्लिक करके आपको Follow करने लगेगा। तो कैसे करना है वो मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले आपको एक बात का ध्यान रखना है, जिस अकाउंट से आपने Facebook रील्स अपलोड की है उसी अकाउंट से अगर आप Facebook रील्स को देखेंगे तो उस पर दोस्तों आपको Follow का Button दिखाई नहीं देगा। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि ये मेरा एक अकाउंट है राहुल यादव, यहाँ पर मैंने एक रील्स वीडियो अपलोड की है। इसी अकाउंट से अगर मैं इसे ओपन करके देखूंगा तो Follow का Button मुझे दिखाई नहीं देगा। ठीक है, तो आपको क्या करना है, अपने अकाउंट को दूसरी आईडी में सर्च करना है या किसी दूसरे के मोबाइल में सर्च करके देखना है कि आपकी Facebook Reels Par Follow का Button आ रहा है या नहीं। ठीक है, तो यहां पर मैं दूसरे मोबाइल में अपनी आईडी सर्च करता हूं, राहुल यादव। यहां पर आते हैं रील्स वाले सेक्शन में, यहां पर रील्स को ओपन करते हैं तो आप देख सकते हैं यहां पर दोस्तों मेरी रील्स वीडियो पर Follow का जो Option है वो नहीं आ रहा है। यहां पर मैं आपको अकाउंट ओपन करके दिखाता हूं, आप देख सकते हैं मैंने इसे Follow भी नहीं किया है और यहां पर जो है रील्स पर Follow का Button नहीं आ रहा है। ठीक है, तो मैं अब क्या करूंगा, एक Setting करूंगा अपने Facebook में तो Follow का Button मेरी Facebook रील्स पर आ जाएगा। ठीक है, मैं आपको दो तरीके बताऊंगा। सबसे पहले आपको Facebook ऐप को अपडेट करना है और ओपन करना है। ऊपर में थ्री लाइन पर क्लिक करना है, नीचे आना है आपको, यहां पर आपको सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पर क्लिक करना है। इसके बाद यहां पर आपको सेटिंग्स पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहां पर कई सारी सेटिंग्स आ जाएगी, आपको आना है यहां पर ऑडियंस एंड विजिबिलिटी वाले सेक्शन में। यहां पर आपको एक Setting मिलेगी फॉलोअर्स एंड पब्लिक कंटेंट, आपको इस Setting को ओपन करना है। ठीक है, अब यहां पर दोस्तों आप देखेंगे पहले नंबर पर जो Setting है ये फ्रेंड्स पर सेट है, तो आपको इसे पब्लिक पर सेट करना है। ये सिर्फ आपको एक Setting करना है, Setting अपडेट हो चुकी है। नीचे में आपको चेक कर लेना है कि ये सारी चीजें सेम है या नहीं, जैसा कि मेरे Facebook में है। यहां पर ये पब्लिक पर होना चाहिए, ये भी पब्लिक पर होना चाहिए, ये एवरीवन पर होना चाहिए, ये फ्रेंड पर सेट होना चाहिए। ठीक है, यहां से आप Setting कीजिए। अगर आपको यहां पर Setting नहीं मिल रही है तो मैं आपको एक दूसरा तरीका बता देता हूं। आपको अपनी प्रोफाइल पर आना है, यहां पर आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है, यहां पर आपको Follow सेटिंग्स मिलेगी, आपको ओपन करना है। तो यहां पर भी दोस्तों आपको फॉलोअर्स एंड पब्लिक कंटेंट वाली Setting मिल जाएगी। आपको इसे फ्रेंड से हटाकर पब्लिक पर सेट कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपकी Facebook Reels Par Follow का जो Option है वो आ जाएगा। ठीक है, अब आया है या नहीं यहां पर मैं वो भी आपको दिखा देता हूं। यहां पर मैं Facebook को रिसेंट ऐप से क्लोज करता हूं। अब दोबारा से यहां पर मैं अपनी आईडी यहां पर सर्च करता हूं, राहुल यादव सर्च किया मैंने, रील्स वाले सेक्शन में आते हैं, रील्स को ओपन करते हैं तो दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पर अभी Follow का Button आ चुका है। पहले यहाँ पर Follow का Button नहीं आ रहा था, मैंने सिर्फ एक Setting चेंज की और यहाँ पर Follow का Button आ चुका है।
अब जिस भी बंदे को आपकी रील्स वीडियो पसंद आएगी वो Follow Button पर क्लिक करके आपको Follow करने लगेगा। इस तरह से आपके फॉलोअर्स जल्दी जल्दी बढ़ेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सेट जरूर करना।